हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल नवजीवन क्लासेस के अंदर। तो दोस्तों, आज फिर से मैं वही दो वर्ड के बीच में जो डिफ्रेंशिएशन होता है वो आपके माइंड से क्लियर करने वाला हूँ कि उन दोनों के बीच में क्या डिफ्रेंशिएशन होता है और कहाँ पर वो यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों, आज आपको इस बोर्ड पे आ, दो पिक्चर दिखाई दे रही है। एक तरफ है स्पीकर जिससे क्या निकल रहा है, बहुत सारा sound निकल रहा है, ठीक है, और एक यहाँ पर लड़का है जो कुछ बोल रहा है। वो क्या बोल रहा है, देखो, नवजीवन क्लासेस को सब्सक्राइब करो। अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारे इस परिवार से नहीं जुड़े हो, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। और आज मैं आपको जो वर्ड्स बताने वाला हूँ वो है, एक तो है voice और एक है sound. अब ये sound और voice दोनों ही आवाज़ है, ठीक है, आवाज़ निकलती है। देखो, एक तो होता है, हम, हमने हम, हमने साइंस में पढ़ा होगा, एक तो होता है नॉन लिविंग थिंग और एक होता है लिविंग थिंग, ठीक है। एक तो नॉन लिविंग थिंग जो, जो भी चीज़ें होती है जो जिसमें प्राण नहीं होते, जो जीते नहीं है, और लिविंग थिंग जो हम जीते हैं, ठीक है, हम इंसानों की तरह, जानवरों की तरह, पौधों की तरह, ठीक है। तो अब जो नॉन लिविंग थिंग है उसके अंदर से जो sound निकलता है, जैसे स्मार्टफोन हो गया, अपना स्पीकर हो गया, ठीक है, कोई भी ऐसी इंस्ट्रूमेंट्स जिसके थ्रू आवाज़ निकलती है, तो वहाँ हम क्या यूज़ करेंगे, voice यूज़ करेंगे या फिर sound यूज़ करेंगे, ठीक है। और जो लिविंग थिंग है, जैसे इंसान है, जानवर है, वो जब बोलते हैं, जब उनके मुख से आवाज़ निकलती है, तब हम क्या यूज़ करेंगे, voice यूज़ करेंगे, sound यूज़ करेंगे। तो दोस्तों, ये जो डाउट है वो क्लियर करना चाहता हूँ मैं कि जहाँ नॉन लिविंग थिंग है वहाँ पर हमेशा हम यूज़ करेंगे sound, ठीक है, और जहाँ पर लिविंग थिंग है, जो जीने वाली चीज़ें हैं, सजीव है, वहाँ पर हम यूज़ करेंगे voice. अब आप बोल रहे हो सर एग्जाम्पल तो बता दो, ठीक है, तो एग्जाम्पल मैं बताता हूँ। जैसे कि जैसे कि ये है राम, राम ने ये बोला, ठीक है, या फिर राम ने कुछ बोला तो मुझे पता चल गया कि ये किसकी आवाज़ है, ये राम की आवाज़ है। तो हम बोलेंगे this is a Ram's voice, ठीक है। ये राम क्या है, लिविंग थिंग है, सजीव है, ठीक है। तो लिविंग थिंग के मुंह से जो आवाज़ निकली है उसे हम क्या कहेंगे, voice, कि ये किसकी आवाज़ है, ये राम की आवाज़ है, ठीक है। अब जैसे कि मेरी जो एसी है घर की, वो क्या करती है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करती है, तो मैं उसमें क्या बोलूँगा कि द sound, अब यहाँ पर voice नहीं यूज़ करेंगे, हम यूज़ करेंगे the sound, the sound of my AC disturbs me, The sound of my AC disturbs me, मतलब जो sound है मेरी एसी का वो क्या करता है, मुझे डिस्टर्ब करता है, मुझे जब मैं पढ़ता हूँ तो वो जो मुझे डिस्टर्ब करता है, ठीक है। तो ये देखो अब पता चला एसी क्या है, नॉन लिविंग थिंग, ठीक है, और राम क्या है, लिविंग थिंग। तो जहाँ लिविंग थिंग है वहाँ हम यूज करेंगे voice, जहाँ नॉन लिविंग थिंग है जो निर्जीव है वहां पर हम यूज करेंगे sound, ठीक है। अब आइंदा से आप आगे से ध्यान रखना, जहां पर भी voice आए तो उसके आगे आपको ये देखना है कि ये लिविंग थिंग है फिर नॉन लिविंग थिंग। अगर लिविंग थिंग है तो voice जहां पर आए तो हम आप टिक करेंगे हाँ ये सेंटेंस सही है, और जहां पर नॉन लिविंग थिंग है अगर वहां पर voice यूज हो गया तो आपको रॉन्ग करना है, क्योंकि नॉन लिविंग थिंग के आगे हमेशा क्या यूज होता है, sound होता है। नॉन लिविंग थिंग होगा वहाँ, वहाँ पर हम sound यूज करेंगे आवाज़ के रूप पे, और voice जहाँ लिविंग थिंग है, ठीक है। तो ये जो डिफरेंस था voice और sound के बीच में, ये जो आज मैंने आपके साथ क्लियर किया है, तो होप है, मैं आशा करता हूँ, होप करता हूँ कि आप इनको सही जगह उपयोग करोगे, सही जगह इसका यूज़ करोगे, सही जगह आप इसको समझोगे, ठीक है। Voice living thing, sound non living thing, अब आप ये ध्यान रखना, ठीक है। धन्यवाद। और ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये जानकारी अच्छी लगी तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तब तक के लिए धन्यवाद।